हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, सलाम, welcome back to my channel. आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल में। आज के इस candle wax reading में हम देखेंगे आपके पर्सन की current feelings, आपके पार्टनर क्या सोच रहे हैं इस वक्त। अगर आप नए हैं मेरे चैनल पर तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। और देखिए, आज हम इस रीडिंग में कवर करेंगे कि आपके पर्सन आपके बारे में क्या सोचते हैं और आगे क्या होगा इस रिश्ते में। अगर आप no contact सिचुएशन है, अगर आप में दूरियां आ गई हैं या रिश्ते में कुछ भी कड़वाहट है, तो जानने की कोशिश करेंगे आखिर में आपके पर्सन क्या चाहते हैं इस रिश्ते में, आपसे क्या एक्सपेक्टेशंस है उनकी और क्या सोचते हैं आपके बारे में। ये रीडिंग जनरल है, यानी कि सभी के साथ रेजोनेट करेगा, सभी ज़ोडिएक साइंस यानी कि सभी राशियों से रेजोनेट कर लेगा। साथ ही साथ ये जेंडर स्पेसिफिक नहीं है, मेल फीमेल देख सकते हैं, सिंगल मैरिड भी देख सकते हैं। आप अपने हस्बैंड या वाइफ के लिए देख सकते हैं, बॉयफ्रेंड या गर्लफ्रेंड के लिए देख सकते हैं। अगर आप रिलेशनशिप में हैं और कुछ भी नाराज़गी है या फिर no contact सिचुएशन है, थर्ड पार्टी भी है आप दोनों के बीच, तो जानने की कोशिश करेंगे। अगर आप शादीशुदा हैं और आपके रिश्ते में कुछ भी कठिनाइयाँ हैं, परेशानियाँ हैं, प्रॉब्लम्स हैं, दूरियाँ हैं, ब्रेकअप हुआ है, तो भी जानने की कोशिश करेंगे, क्योंकि यूनिवर्स आपको कुछ ना कुछ गाइडेंस हर रीडिंग में देता है, जिसकी वजह से आपको एक्यूरेट मैसेजेस मिलते हैं और एक आप, आप प्लान कर सकते हैं अपने फ्यूचर के बारे में, एक स्टेप ले सकते हैं। तो चलिए बिना देर के इस रीडिंग को स्टार्ट करते हैं। प्लीज़ अपने पर्सन को याद कीजिए, उनका नाम लेना बहुत ज़रूरी है, उनका चेहरा याद कीजिए, उनके साथ बिताया हुआ वक्त याद कीजिए। अभी आपको कैंडल के फ्लेम के ऊपर फोकस करके अपने पर्सन का नाम लेना है, सच्ची मन से याद कीजिए उनको। एंजल्स और डिवाइन यूनिवर्स प्लीज़ गाइड करें, एंजल्स और डिवाइन यूनिवर्स प्लीज़ गाइड करें, एंजल्स और डिवाइन यूनिवर्स प्लीज़ गाइड करें, arch angel Michael please guide करें, arch angel Gabriel please guide करें। Thank you universe for supporting and guiding us. Please positive रहिए और जानने की कोशिश करेंगे आपके पर्सन, आपके पार्टनर इस वक्त क्या सोच रहे हैं। तो ऐसा लगता है ना इस पर्सन ने अपनी मन की मर्जी चलाई है हमेशा। मतलब इनका मूड जब अच्छा रहेगा तो ये प्यार से बात करेंगे, इन इनका मूड जब खराब होगा तो नाराज़गी दिखाएंगे या फिर ओवर एक्टिंग करेंगे या क्लैरिटी नहीं देते ये पर्सन, ऐसा लगता है। मन मर्जी अपना, मतलब उनके हिसाब से आपको चलाते हैं ये पर्सन, ऐसा मुझे यहाँ पर लगता है। जैसे कि आपकी इमोशंस की कदर नहीं इस पर्सन को, ऐसा मुझे लगता है।
जैसे कि इनके दिल में प्यार बहुत है, लेकिन इनकी मर्जी से, मतलब ये चाहते हैं कि जब मर्जी है तो ये आपको प्यार से करीब ले सकते हैं, जब इनकी मर्जी हो तो ये इग्नोर करेंगे। मतलब अपनी मर्जी से सब कुछ करना चाहते हैं, कंट्रोल करना चाहते हैं, ऐसा यहाँ पर मुझे लगता है। लेकिन अभी जब आपने थोड़ी सी दूरियां इस पर्सन से की है या फिर ये पर्सन ने आपसे दूरियां बना ली है, तो एक दूसरे के बारे में ना आप लोगों को प्यार फिर से जाग गया है, ऐसा मुझे लगता है। मतलब यही पर्सन भले कैसा भी हो, अच्छा है बुरा है, क्योंकि सब इंसान एक जैसे नहीं होते हैं, कोई हंड्रेड परसेंट ट्रू नहीं होता है, सिर्फ भगवान होता है। तो इंसानों से गलतियां हो जाती हैं। तो जब आप एक्सेप्ट करते हैं वो पर्सन को, तो जब पर्सन आपको पसंद है तो उसकी अच्छाइयाँ बुराइयाँ वो भी आपने एक्सेप्ट की है, तो वो आपको याद रखना चाहिए कि आपको एडजस्ट करना ही होगा। कभी-कभी आपको लगता है ना कि आप बहुत ज़्यादा इस पर्सन से प्यार करते हैं, बहुत सोचते हैं इस पर्सन के बारे में, बहुत इनके पीछे पड़े रहते हैं, बहुत ज़्यादा केयर, बहुत ज़्यादा फिक्र करना, ये सब आप करते हैं। और कभी-कभी आपको लगता है कि क्या ये पर्सन सही में डिज़र्व करता है मेरे प्यार को, क्योंकि मैं इतनी कोशिश कर रहा हूँ या कर रही हूँ, लेकिन सामने वाला तो कुछ देखता ही, मतलब रिस्पॉन्स वैसा नहीं आता जैसा होना चाहिए। मतलब इतना सब कुछ करने के बाद ये पर्सन आपको, मतलब क्या ये सच में रिस्पेक्ट है, इसके दिल में ये फीलिंग्स है या नहीं। कभी-कभी आप कंफ्यूज्ड हो जाते हैं इस पर्सन के स्वभाव से, ऐसा स्ट्रांगली यहाँ पर मुझे महसूस हो रहा है। लेकिन अगर आपके बीच अभी दूरियां हैं ना, फिर भी ये पर्सन आपके पीछे पड़े हुए हैं, ये आपको स्टॉक करते हैं, स्पाई करते हैं, आपके ऊपर नज़र रखे हुए हैं, ऐसा मुझे यहाँ पर लगता है। ये आपके स्टेटस चेक करते होंगे, आपके सोशल मीडिया फॉलो करते होंगे, ऐसा मुझे लगता है। और आपकी डीपी देखते होंगे। मतलब ये ना आपको जैसे कि बहुत ज़्यादा करीब भी नहीं आने देते और दूर भी नहीं जाने देते, ऐसा मुझे कुछ यहाँ पर ना अजीब सी फीलिंग लगती है कि ये आपको दिखाना नहीं चाहते कि आपके बिना ये बिल्कुल नाराज़ है, सैड है, ये दिखाना नहीं चाहते। मतलब वो कमज़ोर साइड जो उनकी है या फिर जो इमोशनल साइड है ये पर्सन की, ये आपको नहीं दिखाना चाहते। मतलब ये ऐसे बिहेव करते हैं जैसे कि इनको कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, लेकिन सच में इनको फ़र्क पड़ता है आपके ना होने से या आपके दूर जाने से, ऐसा मुझे यहाँ पर लगता है।
तो यहाँ पर मुझे ऐसा लगता है ना, ये पर्सन की बर्थ नंबर सिक्स नाइन हो सकते हैं, इलेवन या टेन हो सकता है, या फिर फोर भी हो सकता है। अगर फोर है तो थोड़ा सा ज़िद्दी हो सकता है पर्सन राहु के इफेक्ट से। चार नंबर अगर इनकी बर्थ डेट है, जैसे कि बारह हो, सॉरी ट्वेंटी टू हो सकती है या फोर नंबर हो सकती है, तो फिर या फिर थर्टी फर्स्ट भी हो सकती है। तो फिर ना थोड़ा सा ये ज़िद्दी टाइप के हो सकते हैं, या फिर चिड़चिड़े, या फिर प्राउड लगते होंगे, एटीट्यूड ईगो वाले थोड़े से ये पर्सन हो सकते हैं स्वभाव में इनके। लेकिन अगर आप इनकी ज़िंदगी में प्यार इनको देंगे, प्यार करेंगे, तो फिर ये कंट्रोल में आ सकते हैं पर्सन, ऐसा मुझे लगता है। आ, क्योंकि जब रिलेशनशिप में इंसान जाता है तो उसके ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ भी आती हैं और उसको प्यार भी मिलता है। वो अकेलापन होता है ना, वो ख़त्म हो जाता है। इसलिए तो इंसान शादी करता है। लाइफ पार्टनर का मतलब क्या होता है कि लाइफ भर, पूरी ज़िंदगी भर आप उसका साथ देंगे, सुख हो या दुख हो, आप उसका साथ निभाते हैं। तो ऐसे बहुत कम लोग होते हैं आपके जैसे जो अपने पर्सन का इंतज़ार करते रहते हैं, आपके पर्सन के बारे में सोचते हैं। इतने तकलीफ़ में मुझे आप दिखाई देते हैं, या इतनी ओवर थिंकिंग कभी-कभी करके आप रोते हैं इस पर्सन के लिए, लेकिन आप कुछ गलत नहीं सोचते हैं। हमेशा दुआ मांगते हैं इस पर्सन के लिए कि आपके पास आए, ये सही रास्ते पर जाए, कुछ गलत रास्ते में ना फंस जाए या गलत चीज़ों में ना फंस जाए, ऐसा आप मांगते रहते हैं भगवान से, ऐसा मुझे लगता है। यहाँ पर मुझे ऐसा लगता है ना कि ये पर्सन ना, मतलब जैसे कि आपसे भी ये रिश्ता रखना चाहते हैं और अपने करियर के ऊपर भी फोकस्ड रहना चाहते हैं। इनके सपने ये बिल्कुल नहीं छोड़ना चाहते आपके वजह से। मतलब ऐसा नहीं है कि आपसे शादी हो गई तो ये सब कुछ अपने करियर को भूल जाएंगे, या इनका जो एम्बिशन है वो पूरा करना है इनको, ऐसा मुझे लगता है। साथ ही साथ ऐसा भी लगता है ना ये पर्सन को कि भले ये कुछ भी कैसे भी बिहेव करे आपके साथ, आ, कैसे भी पेश आए या बुरा बर्ताव करे, आपके ऊपर गुस्सा करे, तो भी आप इनका साथ हमेशा देंगे। या फिर अगर ये छोड़कर भी गए हैं आपको, तो इनको लगता है ना आ, कि आप फिर भी ये पर्सन का इंतज़ार करेंगे।
तो हंड्रेड परसेंट मुझे यहाँ पर ऐसा लगता नहीं है पर्सन इतने कॉन्फिडेंट है कि इनको ऐसा लगता है कि आप इनका साथ नहीं छोड़ेंगे और इनका इंतज़ार करेंगे, चाहे ये छः महीने के बाद आए, चार महीने के बाद आए। और ऐसा ही इनका मतलब ऑन ऑफ सिचुएशन भी यहाँ पर दिखाई देता है, जैसे कि सात आठ दिन मिलना और फिर उसके बाद चार पाँच दिन अवॉइड करना, फिर सात आठ दिन जैसे कि मिलना, अच्छी तरह से बात करना, फिर चार पाँच दिन कुछ काम है करके आपको बहाना बनाकर फिर नहीं मिलते हैं या कुछ खबर नहीं, या देर से कॉल मैसेज का रिप्लाई करते हैं। ऐसा कुछ इनका ना नेचर चेंज होता रहता है, यानी कि मूड स्विंग्स बहुत है इस पर्सन के, ऐसा मुझे स्ट्रांगली यहाँ पर दिख रहा है। आपका ये एनर्जी में यहाँ पर ऐसा दिखता है ना कि ये पर्सन से आप बहुत कुछ नहीं चाहते हैं, सिर्फ इतना चाहते हैं ना कि अनकंडीशनल लव मिले, जिसमें कुछ भी कंडीशंस ना हो। सिर्फ आपको एक सच्चा प्यार करने वाला साथी चाहिए जीवन भर, बस यही चाहते हैं। ऐसा लगता है ना कि आप सेल्फ सफिशिएंट हैं, सेल्फ मेड पर्सन है और आप अपने खुद के पैरों के ऊपर खड़े हैं, यानी कि आपको फाइनेंशियल सपोर्ट की ज़रूरत नहीं है। आपको खुद अपना काम करते हैं, जॉब करते हैं, करियर में आप सेटल हैं। सिर्फ ये पर्सन से इतना चाहते हैं कि उनको, उनसे यही चाहते हैं कि आपको प्यार करे, बस प्यार दे दे। प्यार की कमी लगती है आपकी लाइफ में, लेकिन ये पर्सन ना थोड़े से एटीट्यूड ईगो वाले हैं और आपकी फीलिंग्स को नहीं समझते हैं, ऐसा मुझे यहाँ पर नज़र आ रहा है। जो राशियाँ यहाँ पर रिफ्लेक्ट हुई है ना, उसमें है आ, कन्या राशि यानी कि वर्गो, टॉरस वृषभ राशि, कैप्रिकॉन मकर राशि और एरीज मेष राशि, लिवो सिंह राशि, स्कॉर्पियो है वृश्चिक राशि, पाइसस मीन राशि। ये कुछ राशियां यहाँ पर रिफ्लेक्ट हुई हैं। जो नंबर्स यहाँ पर दिख रहे हैं वो है नंबर सिक्स और नंबर एट। कुछ ना कुछ आपके लाइफ के साथ मैच करेगा, रेजोनेट कर सकता है। सिक्स और एट, छः और आठ या फिर चौदह नंबर, फोर्टीन नंबर कुछ खास हो सकता है आपके लिए। तो ये पर्सन ऐसा है ना कि आपको मतलब कमिटमेंट नहीं देते हैं, आपको सीरियसली नहीं लेते हैं, लेकिन आपको छोड़ते भी नहीं हैं। ऐसा इनका प्यार है। मतलब ये आपको जैसा कहते हैं ना कि कभी भी आके अचानक भी बोल सकते हैं ये कि आज मेरे को मिलने को आप, जब आपने ऑलरेडी प्लान नहीं किया है तो भी ये बोल सकते हैं, और अगर आपने प्लान किया है तो आज कैंसिल ऐसा भी बोल सकते हैं। मतलब इतने मूड स्विंग्स हैं ना इस पर्सन के कि इनको समझना बहुत ही मुश्किल है कि कब क्या इनका रिएक्शन होगा, आ, पता नहीं है। जैसे कि ये अगस्त बॉर्न या फिर सेवेंथ मंथ यानी कि जुलाई बॉर्न हो सकते हैं। अगस्त जुलाई बॉर्न मुझे लगता है स्ट्रांगली यहाँ पर।
ये थोड़े से ना कंफ्यूजिंग होते हैं, यानी कि इनके दिल में क्या चल रहा है ये आप इनको चेहरे को देखकर आपको बिल्कुल नहीं पता चलेगा कि ये गुस्से में है या कुछ सोच रहे हैं। जैसे कि बात करते वक्त एक पर्सन ना सिर्फ हम्म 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 ऐसे कहते होंगे और कुछ और ही सोचते होंगे ये पर्सन, ऐसा मुझे यहाँ पर महसूस हो रहा है। और ये पर्सन ऐसा भी है ना कि कभी आंखों में आंखें डालकर कभी नहीं बात करेंगे, ऐसा भी मुझे लगता है। लेकिन ये पर्सन जो है ना, ऐसा नहीं है कि मल्टीपल रिलेशनशिप में जा सकते हैं या किसी और को आ, और किसी और के साथ फ्लर्ट कर सकते हैं या सोच सकते हैं किसी और के साथ रिश्ते में, ऐसा नहीं है। ये पर्सन जिसको एक बार अपना मानते हैं ना तो उसी के साथ ही निभाते हैं रिश्ता। लेकिन इनको समझना और इनके साथ ज़िंदगी गुजारना सबके बस की बात नहीं है, ऐसा मुझे यहाँ पर लगता है। मतलब ये अलग ही कैरेक्टर के पर्सन है, कैरेक्टर नहीं कह सकते, जैसे कि मेंटालिटी कह सकते हैं ना, अलग सोच वाले हो सकते हैं। ऐसे इंसान बहुत अलग अलग होते हैं, दिखने में अलग हो सकते हैं, ये थोड़े से लंबे हाइट में बहुत ज़्यादा हो सकते हैं, इनके नाक के ऊपर गुस्सा हो सकता है। और फिर जैसे कि ना मुझे यहाँ पर ऐसा स्ट्रांगली लगता है कि ये बहुत परफेक्ट टाइप के हैं, मतलब इनको अपनी चीज़ें परफेक्ट जगह पर चाहिए, या फिर अगर इन्होंने आपको बोला कि चार बजे मुझे मिलना है तो बराबर चार बजे ही मिलना है, अगर थोड़ा सा आगे पीछे भी हो गया तो भी ये गुस्सा करने वाले, ऐसा मुझे लगता है। चाहे ये पर्सन मेल है या फीमेल, आप अपने एनर्जी के ऊपर प्लीज़ फोकस कीजिए, आपकी एनर्जी मैस्कुलाइन है या फेमिनाइन एनर्जी। तो इस टाइप की ये पर्सन लगते हैं जिनको ना परफेक्शनिस्ट आप कह सकते हैं ना। यहाँ पर मुझे एक छोटा सा बर्ड का सिंबल बना है जो ऐसा लगता है ये पर्सन को फ्रीडम चाहिए। मतलब अगर ये शादी भी करे या आपसे रिलेशनशिप में हो, इनके ऊपर आप कंट्रोल नहीं कर सकते। ये आपको कंट्रोल करेंगे लेकिन आप इनको कंट्रोल में नहीं रख सकते। मतलब अगर ये देर से आए या कुछ भी हो तो आप इनको सवाल नहीं पूछ सकते, इनको पसंद नहीं है कि मुझे फ़ोन क्यों नहीं किया, क्यों नहीं रिप्लाई किया। ये अगर सवाल सब कुछ आप पूछेंगे तो इनको गुस्सा आता है, लेकिन ये आपको ज़रूर पूछेंगे कि इतनी देर से आए, कहाँ गए थे। मतलब एक अलग टाइप में ना ये पर्सन पूछ सकते हैं, लेकिन ये फ्रीडम चाहते हैं, ये फ्री बर्ड की तरह रहना चाहते हैं और आपको कंट्रोल करना चाहते हैं। ऐसी कुछ एनर्जी यहाँ पर उठकर आई है, पता नहीं ऐसी एनर्जी यहाँ पर क्यों आई है, लेकिन ऐसा स्वभाव हो सकता है आपका पर्सन का, अगर है तो प्लीज़ कमेंट कीजिए।
बहुत से लोग कमेंट करते हैं और मुझे अच्छा लगता है पढ़ना, उनकी मतलब उनकी ज़िंदगी में क्या हो रहा है मेरे समझ में आता है। क्योंकि जब हम एक दूसरे की ज़िंदगी के बारे में जानते हैं कि मेरी ज़िंदगी में क्या है और वो पर्सन मेरे से ज़्यादा परेशान है, तो फिर आपका दुख आपको कम लगने लगता है कि मुझसे ज़्यादा तो वो परेशान है। ये सब प्रॉब्लम्स जब शेयर करते हैं ना एक दूसरे के साथ, तो बोझ थोड़ा दिल का हल्का हो जाता है। और सोशल मीडिया ऐसा प्लेटफॉर्म है जहाँ पर आप सामने वाले को नहीं जानते, लेकिन जैसे कि मेरे आवाज़ से आप कनेक्ट हो सकते हैं या फिर मेरे रीडिंग से आप कनेक्ट हो सकते हैं, आपको गाइडेंस मिल सकती है, थोड़ा सा मोटिवेशन मिल सकता है, थोड़ा सा अच्छा फील हो सकता है आपको। अगर आप बहुत ज़्यादा टेंस्ड हैं, बहुत ज़्यादा डिप्रेस्ड है, कोई भी नहीं चाहता ज़िंदगी भर डिप्रेस्ड रहे, कोई भी नहीं चाहता कि एंजाइटी का शिकार हो, ओवर थिंकिंग हो। अगर उसको अपना पार्टनर मतलब यानी कि आपका पार्टनर अगर आपको समझ ले, आपको प्यार दे दें, तो आपको ये रीडिंग देखने की ज़रूरत ही नहीं है। आपकी ज़िंदगी में प्यार की कमी है इसलिए आप ये रीडिंग देख रहे हैं। आप किसी के लिए परेशान हैं इसलिए ये रीडिंग देख रहे हैं। तो प्लीज़ पॉजिटिव रहिए, सब कुछ सही होगा, क्योंकि इंसान की ज़िंदगी में बुरा वक्त भी आता है और अच्छा वक्त भी आता है। अगर आपका वक्त बुरा है, आपको लगता है कि आपका नसीब खराब है, मुझे भी बहुत बार ऐसे ही लगता है, तो कुछ नहीं, मैंने हर बार देखा है, प्रे किया है यूनिवर्स से, भगवान से, तो मेरी चीज़ें सॉल्व हो गई है। बहुत बार हम सोचते हैं कि भगवान नहीं है, लेकिन भगवान सब कुछ देखता है, अभी भी आपकी बात सुनता होगा या आपकी फीलिंग्स वो जानता है, और सही वक्त आने पर जो आप चाहते हैं वो सब सपने आपके पूरे होते हुए मुझे नज़र आ रहे हैं। तो यहाँ पर मुझे जो स्ट्रांगली नाम रिफ्लेक्ट हो रहा है वो है दीपक। दीपक और संध्या, ये कुछ नाम बार बार मेरे कान में गूंज रहे। दीपक और संध्या किसी का नाम हो सकता है। नेक्स्ट यहाँ पर ऐसा लगता है ना कि ये पर्सन भले ही थोड़े से स्वभाव में कंफ्यूज्ड है या कुछ भी है, लेकिन आपसे प्यार करते हैं, ऐसा मुझे लगता है। क्योंकि यहाँ पर दो हार्ट एक ही जगह पर दिखाई देते हैं मुझे। मतलब जितना आप चाहते हैं इस पर्सन से रिश्ता हो या फ्यूचर हो, ये पर्सन भी चाहते हैं। और जैसा रिश्ता होगा ना इस पर्सन से आपकी शादी होती है, तो ये पर्सन के स्वभाव में चेंजेस भी आएंगे, क्योंकि पार्टनर की जो वाइब्रेशन होती है, पार्टनर का ऑरा होता है, वो सामने वाले इंसान को चेंज भी कर सकता है। तो भले अभी ये कंफ्यूजिंग हो सकते हैं पर्सन, लेकिन आपके साथ रह के ये पर्सन बदल सकते हैं, एक बहुत ही बढ़िया, बहुत ही पॉजिटिव एनर्जी में आ सकते हैं। इनके स्वभाव में टोटल चेंज आप देख सकते हैं।
तो हम यही दुआ करेंगे ना कि आपका रिश्ता इसी पर्सन से हो और इस पर्सन को आपकी ज़रूरत है, ऐसा भी यहाँ पर मुझे लगता है, और क्योंकि आपका प्यार ही इस पर्सन को बदल सकता है, ऐसा मुझे लगता है। शायद ये पर्सन की लाइफ में प्यार की कमी हो, इनके पेरेंट्स से इनको प्यार बहुत ज़्यादा नहीं मिला है बचपन में, ऐसा भी लगता है। कभी-कभी बच्चों के पेरेंट्स जब वर्किंग पेरेंट्स होते हैं, दोनों जॉब पर जाते हैं, तो माँ बाप का प्यार थोड़ा सा कम मिलता है बच्चों को और फिर बच्चे इस टाइप के ज़िद्दी हो सकते हैं। तो ये पर्सन भी ऐसे हैं ना कि ये वर्क ऑन कर रहे हैं अपने स्वभाव के ऊपर। ये चाहते हैं कि खुद को बदलना चाहिए इनको। अगर इनके रिश्ते में कड़वाहट आती है, आप ब्रेकअप होता है या कुछ बुरा होता है, तो ये पर्सन भी चाहते हैं कि खुद को बदले, आने वाले दिनों में आ, कुछ ना कुछ बदलाव लाना चाहते हैं ये पर्सन। जैसे कि अगर इनका स्वभाव बहुत ज़्यादा चिड़चिड़ा है तो ये थोड़ा काम होना चाहते हैं, स्वभाव में चेंजेस लाना चाहते हैं, अपने बिहेवियर में चेंजेस लाना चाहते हैं, ऐसा भी लगता है। अगर no contact सिचुएशन है तो ये पर्सन बहुत परेशान है no contact की वजह से। मतलब हर बार आपने तो समझ के लिया इस पर्सन को, लेकिन इस बार ऐसा लगता है कि no contact आपकी तरफ से हो सकता है। जैसे कि आपका भी मन नहीं करता इस पर्सन से um, बात करने का, या फिर उनका जो टॉर्चर है ना, मेंटल टॉर्चर सहन करने की शक्ति आप में नहीं है, ऐसा मुझे यहाँ पर फील होता है। तो कुछ अगर आप दोनों के बीच मिसअंडरस्टैंडिंग है ना, तो क्लियर होते हुए मुझे नज़र आ रहे, यानी कि मिसकम्युनिकेशन या कुछ गलत मतलब आपके पर्सन को लगा है आपके बारे में या आपको लगा है उनके बारे में, तो यहाँ पर मुझे ऐसा लगता है कि आप दोनों को क्लैरिटी एक दूसरे के बारे में मिल जाएगी और ये रिश्ता और भी मजबूत होते हुए मुझे नज़र आ रहा है। तो आज की रीडिंग में इतना ही। पॉजिटिव रहिए प्लीज़, स्माइल कीजिए तो पॉजिटिव चीज़ें आप अट्रैक्ट करेंगे और हम यही प्रे करेंगे, यही दुआ करेंगे कि जल्दी से आप दोनों का रीयूनियन हो जाए अगर no contact सिचुएशन है। Thank you all of you, stay positive. Thank you angels, thank you universe.